संकट में है जियो के यूजर्स। आपने बिल्कुल सही सुना, क्योंकि पिछले तीन महीनों में कई सारी कहानी हो चुकी है जियो के साथ। अगर आपने देखा होगा कि जियो ने अभी दो से तीन महीना पहले जो है काम करना बंद कर दिया था, पूरा एक दिन के लिए आप ना कॉल कर पा रहे थे, ना डेटा चल रहा था, बिल्कुल जियो की सारी सर्विसेज ऑफ हो गई थी। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी और इतनी नई और इतनी हाईटेक कंपनी के जो है कैसे जो है नेटवर्क जा सकते हैं या कैसे वो काम करना बंद कर सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि जियो ने जो है वो अक्टूबर के अंदर जो है सत्रह पॉइंट छह लाख, यानी लगभग आप मान सकते हैं कि 18 लाख कस्टमर जो है अपने में जोड़े थे अक्टूबर के मंथ में। वहीं पे नवंबर की रिपोर्ट अगर देखें तो 19 लाख कस्टमर जो है एक महीने में उन्होंने जोड़े थे अपने नेटवर्क में। तो हर महीने 10-10 20-20 लाख जो कस्टमर हैं ये जियो अपने में जोड़ रहा है। तो ह्यूज नंबर ऑफ सब्सक्राइबर हो चुके हैं जियो के पास, इतने ज़्यादा नंबर ऑफ सब्सक्राइबर हो गए हैं कि अगर आप अपने घर के पीछे ही देखिए, अपने घर के साइड में ही देखिए, मुश्किल से आपको एक दो एयरटेल के सिम मिलेंगे, बाकी मोस्टली सबके पास जो है जियो के सिम होंगे। इस वजह से बढ़ते सब्सक्राइबर की वजह से आपको जो सर्विसेज हैं वो बिल्कुल कम देखने को मिल रही हैं और आप कहीं ना कहीं जो है जितना पे कर रहे हैं उसके हिसाब से आपको सर्विसेज नहीं मिल रहे हैं। आप अपने आप से क्वेश्चन करिए कि जितना आप पे कर रहे हैं, छह सौ छाछठ रुपये आप मिनिमम रिचार्ज का दे रहे हैं डेढ़ जीबी पर डे वाले प्लान के लिए, चौरासी दिन का जो होता है, तो क्या आपको वो वैल्यू फॉर मनी लगता है? आपको फोर जी स्पीड क्या पहले के जैसे मिलती है जैसा तीन से चार महीने पहले मिलती थी? जब से इन लोग ने पोर्ट इन पोर्ट आउट वाला गेम खेलना स्टार्ट कर दिया है कि एयरटेल में आओ एक महीना फ्री, जियो में आओ एक महीना फ्री, दो महीना फ्री, पहले दो महीने फ्री वाला सीन था। जब से इन्होंने पोर्ट इन पोर्ट आउट वाला गेम खेलना स्टार्ट किया है तब से आपको जो है नेटवर्क बिल्कुल घटिया मिल रहा है, क्योंकि ये लोग क्या कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं कस्टमर किसके ज़्यादा से ज़्यादा मैं काटूं, कस्टमर किसके ज़्यादा से ज़्यादा मैं ऐड करूं। तो वहीं पे बताते हैं कि जियो और एयरटेल के लिए काफ़ी खराब न्यूज़ निकल के आने वाली है, क्योंकि वी ने है जो बिल्कुल अपने हाथ खड़े कर दिए हैं और वी ने जो अपने सारे स्टेक जो है, मोस्टली स्टेक जितने भी हैं वो गवर्नमेंट को बेच दिए हैं। तो जो भारतीय सरकार जो है बीएसएनएल को ना चला सकी, बीएसएनएल को फोर जी अभी तक अपग्रेड ना कर सकी, तो वो वी को कहाँ से चलाएगी? तो अगर आने वाले टाइम पे किसी भी प्राइवेट बंदे ने जो है वी को सपोर्ट नहीं किया तो वी जो है वो बंद हो जाएगी और वी के जो है 20 मिलियन सब्सक्राइबर जो है जियो या एयरटेल में ही आएंगे। तो अभी जो आपको इतनी दिक्कत देखने को मिल रही है, कॉल ड्रॉप हो जाती है जियो में भी। मैं लखनऊ का रहने वाला हूं तो लखनऊ में जियो की कॉल ड्रॉप रोज होती है। मैं खुद एक यूज़र हूं जियो का, तो मैं इसे एक्सपीरियंस करता हूं। तो अगर आप मानिए कि वी अगर कंपनी बंद हो जाती है तो उसके कस्टमर अगर 50-50% भी आते हैं, 50 जियो के पास, 50 एयरटेल के पास, तो काफ़ी ह्यूज नंबर ऑफ सब्सक्राइबर हुआ जिसको हैंडल करना इन दोनों कंपनियों की बस की बात नहीं है। तो अगर ऐसा होता है तो काफ़ी ज़्यादा खतरे में जाने वाली है जियो और आप भी, क्योंकि आप जियो यूज कर रहे हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से बस यही बताना था कि जो है ह्यूज नंबर ऑफ सब्सक्राइबर के बढ़ने से जो है आपको सर्विसेज पहले जैसी नहीं मिल रही हैं। कंपनी चाहे जितना सुधार कर ले आपको इतनी अच्छी सर्विसेज नहीं मिल पाएंगी। तो आई होप आपको ये वीडियो जो है पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।